स्वागत है आपका हमारे चैनल पर आज के इस वीडियो में हम आपको एक गुड नीज देने वाले हैं ये गुड नीज होगी रेलबे गुरूप डी भरती के लिए ये भरती 2018 की भरती है और यहाँ पर रेलबे बोर्ट द्वारा एक आफिसियल नोटीस जारे किया गया है जिसमें बताया गया है कि आपके गुरूप डी का रिजल्ट कब आएगा तो आज की इस वीडियो में इसी के बारे हम बात करने वाले हैं जादा जानकारी के लिए इस वीडियो में बने रहिए सब्सक्राइब करिए इस्टेडी फर्जाब चैनल को और बेल आइकन को दबाएए लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए तो चलिए शुरू करते हैं ये वीडियो यहाँ पर इस वीडियो में हम आपको एक नोटिस दिखाएंगे जिसको पढ़ने के बाद आप कनफरम जान पाएंगे कि इसका रिजल्ट किस दिन आ जाएगा जैसा कि आपको पता है कि जो इसका Official notification आया था 9 February को आया था पिछले साब 9 February 2018 को और मीडिया में ये खबर चल रही थी कि 18 February तक इसका रिजल्ट आ जाएगा 18 February को डेट टलने के बाद ये होने लगा कि एक मार्च को आएगा लेकिन एक मार्च बीतने के बाद भी अब इसी तरह की और अफवाहें चल रही है लेकिन इसी तरह railway ने एक notice जारी करके इन सभी आप वहाँ पर बिराम लगा दिया है और उसने confirm बता दिया है कि इसका result किस तिति को जारी होगा तो चलिए आपको उसका आप notice दिखाते हैं और इसके लिए आपको लिंक इसी वीडियो के description में या फिर पहले comment पर मिल जाता है आपको उसी लिंक पर जाकर click करना होगा तो देखिए वहाँ पर click करने के बाद सीधे आप इस page पर होंगे यहाँ पर है railway, rrb, group d, requirement 2018 result यह 2018 की भरती है यहाँ पर जब आप नीचे जाते हैं तो यहाँ पर important date के बारे में बताया गया है कि इसका notification कब जारी किया गया application कब से शुरू हुआ exam का date कब था और इसका अंतिम date कब था सब कुछ इसमें आपको मिल जाता है लेकिन आपके लिए जो सबसे जरूरी चीज़ है वो है result तो यहाँ पर लिखा गया है कि result उपलब्द होगा 4 March 2019 को और इसकी संभावना है हलाकि यह इसकी संभावना नहीं है यहाँ पर जब आप नीचे जाते हैं तो यहाँ पर लिखा गया है download notice तो आपको download notice के सामने दिये गए क्लिक यह पर क्लिक करना होगा जो ही आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो आप railway के एक official page पर होते हैं यहाँ से आप देखिए यह RRB Chennai का home page है यह कोई फर्जी page नहीं है यह RRB Chennai का home page है आप वैसे Google में भी जाके और RRB Chennai के page पर जा सकते हैं यहाँ पर आप उपर ही देखेंगे एक news flash हो रही है new करके यहाँ पर है कि CEN number 02-2018 label 1 post age पर 7th CPC मतलब यह दिया गया है notification 02-2018 के लिए तो देखिए 02 की बात की जाए तो यह group D की ही बढ़ती है जिसका notification number था 02-2018 तो यहाँ पर लिखा गया है important notice में कि the list of candidate shortlisted for paid against CEN number 02-2018 for label 1 post shall be published on 0403-2019 मतलब कि आपका जो result है वो 4 March को आ जाएगा और यहाँ पर उन सभी candidate का नाम होगा जो कि अगले label यानि कि paid exam के लिए qualify है तो बस आपको और दो दिनों का इंतिजार करना है अगर आप यह video चार तारीक के बाद देख रहे हैं तो आप इसका result इसी website पर से जाके download कर पाएंगे एक चीज़ हम आपको और बता दें कि इसका जो result है हर official website पर जारी किया जाएगा जो की railway का journal wise website है तो आप कहीं से भी जाके इसे देख पाएंगे तो इसी तरह आप इस notice को पढ़ सकते हैं जिससे आपको संतुष्टी हो पाएगी और यह एक official notice है तो आज के इस वीडियो में इतना ही आप इस वीडियो को जरूर लाइक करिए अपने दोस्तों में सेयर करिए इस्टेडी और जॉब की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू